सभी को मेरा नमस्कार, आज बाली का दिवस है और इस बाली का दिवस पर एक बेटी के रूप में मैंने अपनी मा के लिए कुछ पंक्तियां लिखी हैं उम्मीद करती हूँ कि जब आप सब ये सुनेंगे तो आप सब को भी और इसी तमाम बेटियां जो अपनी मा के कार इस खुब सूरत दुनिया में आती हैं उनकी मा उन्हें सशक्त बनाती है सबल बनाती है और हम सब भी प्रण करते हैं कि अपने आसपास अपने घर परिवार में मातृत्त के अधिकार का प्रयोग एक मा अपनी बेटी को सुरक्षित सहच सुन्दर वातावरन दे और हमेशा उसका आधार इस्तम्भ बन कर रहती है मैं भी एक भाकिशाली बेटी हूँ कि मैंने ऐसी मा को पाया जिन्होंने ना केवल मुझे इस खुब सूरत दुनिया को देखने का मौकर दिया बलकि इसे जीने के लिए भी समर्थ सकारात्मत विचार दिये और उनके चड़ों में आज ये पंक्तिया में समर्पित करती हूँ सुन ए मेरी माई मैं हूँ तेरी परचाई और तेरी ही छत्रचाया में जहां के सारे सुक पाई तु जब जब मुस्कुराई बीराने में भी बहार आई तुझ से दूर जाकर क्योंकि जब एक बेटे की शादी हो जाती है तो वह अपने मा से भौतिक रूप से तो दूर हो ही जाती है तुझ से दूर जाकर मैं और तेरे करीब आई कभी जो मैं लड़ खड़ाई तो तुने अपनी उंगली पकड़ाई सुन ए मेरी माई मैं हूँ तेरी परचाई समर गई फिर से और निकल गई हर भबर से सुख की हो चांदनी या दुख के घने बादर बस यही दुआ है रफ से थाम लो तेरा आचल मा बनने के बाद आज ये बात मन में समाई कैसे सही होगी तुने मेरी ये बिदाई सुन ए मेरी माई मैं हूँ तेरी परचाई सभी का बहुत बहुत धने बाद झार